जम्मू रीजन के किश्तवाड़ में भी एनकाउंटर हो रहा है। किश्तवाड़ में आतंकवादियों के साथ मुठभेड़ में जेसीओ समेत दो जवान शहीद हुए हैं। किश्तवाड़ में सुरक्षा बलों ने तीन से चार आतंकियों को घेरा हुआ है। बताया जा रहा है कि घात लगाकर बैठे आतंकियों ने ऊंचाई से सुरक्षा बलों पर फायर बोल दिया, जिसमें दो जवान शहीद हो गए। दो घायल जवानों का इलाज किया जा रहा है। किश्तवाड़ में इंडियन आर्मी, जम्मू कश्मीर पुलिस और सीआरपीएफ का ज्वाइंट ऑपरेशन चल रहा है। किश्तवाड़ से सटे डोडा में pm modi की आज रैली होने जा रही है। ऐसे में पूरे इलाके को घेरकर सुरक्षा बलों का सर्च ऑपरेशन जारी है। जंगलों के हाइट वाले इलाके में सर्च ऑपरेशन किया जा रहा है। आतंकियों ने ऊंचाई से ही सुरक्षा बलों पर फायर झोंका था। आपको बताएं कि जम्मू कश्मीर में 18 सितंबर को पहले चरण में 24 सीटों पर वोटिंग होगी और ऐसे में पैरामिलिट्री फोर्सेस की पूरी टीम एक्टिव मोड में है। लेकिन प्रधानमंत्री मोदी का आज डोडा ही में चुनावी प्रचार होने जा रहा है। ठीक उससे पहले उसी इलाके में किश्तवाड़ में आतंकियों का हमला यह बताता है कि जो पाकिस्तान परस्त यहां पर आतंकवादी है वो जम्मू कश्मीर में शांति बहाली नहीं होने देना चाहते हैं, लेकिन हमारे यहां पर जवान भी पूरी तरह से मुस्तैद हैं। जम्मू कश्मीर में कल से ही दो बड़े ऑपरेशन चल रहे हैं। जम्मू के किश्तवाड़ रीजन में तीन और चार आतंकी घिरे हुए हैं, जबकि बारामूला में दो आतंकी ढेर कर दिए गए हैं। सर्च ऑपरेशन दोनों ही एरिया में जारी है और चुनावी माहौल के चलते सुरक्षा बलों का दस्ता पहले से अलर्ट मोड पर था, लेकिन अचानक हुए हमले में हमारे दो जवान शहीद हुए हैं।
के पास।
लेकिन जवाबी कार्रवाई चल रही है और जवाबी कार्रवाई में तीन से चार आतंकी अब घेरे जा चुके हैं और बहुत ही जल्द उन्हें उनके अंजाम तक पहुंचा दिया जाएगा।
नहीं नहीं, पेड़ पेड़ और सीजीआई शीट के बीच में चला गया है वो, पूरी तरफ से उस पर फायर नहीं डाला जाएगा।
तीन से चार आतंकियों को घेरा गया है, दो जवान घायल हैं।
जांबाल सीजीआई शीट की सीध में उसको फायर कर सकता है वो।
अब किश्तवाड़ के छतरू में आतंकियों और सुरक्षा बलों के बीच मुठभेड़ में सेना के दो जवान शहीद हो गए।
एकदम सीजी के पास।
व्हाइट नाइट कोर के नायब सूबेदार विपिन कुमार और सिपाही अरविंद सिंह शहीद हुए हैं।
नहीं नहीं, पेड़ पेड़ और सीजीआई शीट के बीच में चला गया है वो, पूरी तरफ से उस पर फायर नहीं डाला जाएगा।
आतंकियों ने हाइट से यानी कि ऊंचाई से घात लगाकर हमला बोला था, जिसके वजह से सरप्राइज अटैक में ये दोनों जवान घायल हो गए, जिसके बाद इन्हें अस्पताल ले जाया गया था, जहां पर इनकी मौत हो गई और इनका जो बलिदान है जाया नहीं जाएगा कि उनके जो साथी हैं इन आतंकियों को अंजाम तक पहुंचाएंगे।
जांबाल सीजीआई शीट की सीध में उसको फायर कर सकता है वो। एकदम सीजीआई शीट के साथ चिपक के जो।
और हमारे साथ हमारे संवाददाता मंजूर मीर भी जुड़ गए हैं। मंजूर, फिलहाल क्या आपके पास जानकारी मिल रही है? दो जगह पे इस वक्त एनकाउंटर जारी है, एक है बारामूला और दूसरा है किश्तवाड़।
बिल्कुल अमित, बारामूला ज़िले के पटन इलाके के टॉपर इलाके में बीती रात सुरक्षा बलों को ये इनपुट्स मिले थे कि इस इलाके में दो से तीन मिलिटेंट्स छुपे हुए हैं, जिसके आधार पर ये ऑपरेशन शुरू किया गया था और अब तक जो है तीन मिलिटेंट्स मार गिराए गए हैं, जो निसंदेह ही सुरक्षा बलों के लिए एक बहुत बड़ी सफलता मानी जा रही है, क्योंकि चुनावों का माहौल जम्मू कश्मीर में है और चुनावों से पहले बारामूला ज़िले में इस तरह की मुठभेड़ होना और तीन मिलिटेंट्स का मारा जाना एक बहुत बड़ी सफलता सुरक्षा एजेंसियों के लिए है। हालांकि अभी भी सर्च ऑपरेशन जो है वो बड़े पैमाने पर जारी है। हम इस वक्त बारामूला के उसी स्पॉट पर मौजूद है जहां पर सुरक्षा बलों को ये इनपुट्स मिले थे कि इस इलाके में एक स्कूल बिल्डिंग के पास में से दो से तीन मिलिटेंट्स छुपे हुए हैं, जिसके आधार पर जम्मू कश्मीर पुलिस, आर्मी और सीआरपीएफ ने एक ज्वाइंट ऑपरेशन शुरू किया था। रात भर ये ऑपरेशन चला। हालांकि एक बहुत गुंजान बस्ती वाला इलाका भी है, आ, लेकिन ऑपरेशन को जो है काफ़ी एहतियात तरीके से अंजाम दिया गया, कोई सिविल कैजुअलिटी ना हो उसका खास ख्याल रखा गया। और सुबह जैसे ही सूरज की किरणें दोबारा निकली तो ये ऑपरेशन जो है रिज्यूम किया गया है और सुबह सवेरे जो है अब तक तीन मिलिटेंट्स मार गिराए जा चुके हैं और अभी भी सर्च ऑपरेशन बड़े पैमाने पर जारी है।
जी।
जी।
और हमारे साथ इस वक्त मनीष भी जुड़ गए हैं। किश्तवाड़ में इस वक्त क्या हालात है मनीष?
अमित, सबसे पहले तो मैं आपको ये जानकारी दे दूं कि इस समय किश्तवाड़ में ऑपरेशन जारी है। दो भारतीय सेना के वीर जवानों ने वीरगति प्राप्त की है, लेकिन उसके बाद भी कॉर्डन एंड सर्च लगातार जारी है और इसीलिए भारतीय सेना साथ में जम्मू कश्मीर पुलिस की एसओजी और पैरामिलिट्री फोर्सेज ये कॉम्बिंग ऑपरेशन कर रहे हैं। ये चातरू का एरिया एक्चुअली में डिफिकल्ट टेरेन होने के साथ इन पहाड़ों के ऊपर जो सस्पिशियस मूवमेंट दिखाई दी उसके बाद ये पूरा एक्शन किया जा रहा है। अमित, जिसका जिक्र मंजूर कर रहे थे, एक बार फिर से मैं आपको बारामूला की तस्वीरों के बारे में बता दूं कि ये जब जानकारी मिली थी उसके तुरंत बाद ही जो भारतीय सेना के सीनियर ऑफिशियल्स हैं उन्होंने अपनी टीम को वहां पर आगे अग्रेसिव ऑपरेशंस के लिए भेजा और फिर उसके बाद एक एक करके करीबन तीन से चार सस्पिशियस एक्टिविटी दिखाई दी। स्कूल के सामने की बिल्डिंग है, जो ड्रोन फुटेज आप देख रहे हैं, जो IndiaTV एक्सक्लूसिवली दिखा रहा है, दरअसल उस फुटेज में जो आतंकी है उसके पास बैग, वेपन्स और एम्यूनिशंस के साथ साथ मेडिसिन भी मौजूद है और उसके साथ दो और तीन और आतंकी थे जो कि उसके आसपास थे और फिर उसके बाद ये पिन पॉइंट ऑपरेशन शुरू किया गया। उसी बीच जैसे ही भारतीय सेना की यूनिट्स आगे, आरआर यूनिट आगे बढ़ी, उसके तुरंत बाद ही आतंकियों की तरफ से फायरिंग हुई और फायरिंग के दौरान उनके ठीक ऊपर टेक्नोलॉजी का सहारा लेते हुए ड्रोन फुटेज की मदद से एक एक तस्वीरें उनकी कैद की जाने लगी, क्योंकि घर के अंदर जो छुपे हुए थे उसके बाद वो बाहर निकले।
जी।
भारतीय सेना ने अग्रेसिव ऑपरेशन लॉन्च किया और उसी दौरान जब वो ओपन फील्ड एरिया में आए तो उनके ऊपर ठीक ड्रोन था और सामने भारतीय सेना के जवान।
लेकिन ये तस्वीरें हम देख रहे हैं, ये तस्वीरें बताती कि किस तरह से इस पूरे ऑपरेशन को अंजाम देगा मनीष। लेकिन जिस वक्त यहां पर आप मौजूद हैं, किश्तवाड़ में मुठभेड़ चल रही है, डोडा में आज प्रधानमंत्री मोदी का सभा है, उनकी रैली होने जा रही है, ऐसे में इस वक्त वहां पर किस तरह के सुरक्षा इंतजाम किए गए हैं?
इसी वजह से।
चलिए आपको ये तस्वीर एक बार फिर से हम दिखा देते हैं।
पेड़ और सीजीआई शीट के बीच में चला गया है, वो तेरी तरफ से उस पर वायर
यहां पर देखिए, जिसका जिक्र अभी मनीष कर रहे थे, यही वो तस्वीर है जिसमें आप आतंकियों को यहां पर घायल अवस्था में देख सकते हैं और बारामूला में तीन आतंकियों को ढेर किया गया है और बड़ी कामयाबी इसमें मिली है।
सीजीआई शीट के चीर में उसको फायर कर सकता है वो। एकदम सीजीआई शीट के साथ चिपक के जो नाली में लेट के फायर करेगा उसका फायर।